पाँति बना कऽ मसूर दालि रोपबाक लेल उन्नत अभ्यास सब। मसूर दालि के पाँति बना कऽ रोपऽ लेल अहाँके काम बहुत चरण सब में करऽ पड़त। जँ अहाँ तराई आकि भीतरी मधेश में रहि रहल छी तऽ मसूर दालि रोपऽ के उत्तम समय के मतलब कार्तिक के दोसर हप्ता से चारिम हप्ता तक यऽ। यद्यपि कार्तिक के दोसर हप्ता से पहिने रोपला से डडुआ रोग लागे के संभावना बहुत कम भऽ सकैत यऽ। जँ अहाँके खेत मध्य पहाड़ी क्षेत्र में अछि तऽ आश्विन के दोसर हप्ता से कार्तिक के दोसर हप्ता भीतर में रोपबाक नीक होइत अछि। बिया बेड तैयार करऽ लेल माटि उल्टाबय आ हलुक करऽ एक बेर गहींर से खुननाइ जोतनाइ उन्नत अभ्यास अछि। ई खेत में रहल बालि के अवशेष के सेहो झाँपै छै आ झाड़पात नियंत्रण करैत यऽ। माटि के हलुक बनाबय आ खेत मिलाबऽ दू से तीन बेर तक जोता आ चौकी लगेबाक प्रक्रिया दोहराबऽ पड़ैत यऽ। जोता आ चौकी लगेबाक काज से माटि के सबटा ढेला फूटि के दालि रोपऽ लेल नरम, हलुक आ मिलल जमीन तैयार होइत यऽ। रोपऽ से दू हप्ता अगाडि खेत जोतऽ पड़त। ई समय में सिफारिश कयल गेल एन पी के बीस चालीस बीस के अनुपात में नौ दशमलव चारि पाँच केजी यूरिया, छियासी दशमलव नौ पाँच केजी डीएपी आ तैंतीस दशमलव तीन तीन केजी म्यूरेट ऑफ पोटास तथा चारि मैट्रिक टन जैविक मल मिलाउ आ एक केजी प्रति हेक्टर के दर से खेत में छीटू। माटि के दू केजी प्रति हेक्टर के दर से बोरेक्स कहऽवला सूक्ष्म तत्व से उपचार करऽ पड़ैत यऽ। सिफारिश कयल गेल आकि यथार्थ संकेत पत्र अंकित उन्नत प्रजाति के बिया सुनिश्चित करू। पाँति बना कऽ रोपऽ लेल बिया के आकार के आधार में प्रति हेक्टर तीस से चालीस किलो बिया होबय पड़त। ई पाँति बना कऽ आ बिया छीट कऽ रोपऽ लेल सिफारिश कयल गेल चालीस से पैंतालीस किलो बिया प्रति हेक्टर से कम अछि। रोपऽ से पहिने बियाक क्वाकनाशक विषादी से उपचार करू। कोन विषादी प्रयोग करब से सलाह लेबऽ लेल बिया विक्रेता आकि एग्रोवेट सबसँ पूछताछ करू। बियाक उपचार करक लेल प्रति एक लीटर पानि बराबर एक सय ग्राम चीनी दऽ कऽ उबालू। पानि सरेलाक बाद ओहिमे बिया दऽ कऽ घोरू आ प्रति केजी बिया बराबर पाँच ग्राम राइजोबियम मिलाउ।
प्रत्येक बिया नीक से घोरल से सुनिश्चित करू आ ओकरा 20 से 30 मिनट तक छाहरि में सुखाउ। रोपऽ से सात से दस दिन अगाडि एक लीटर पानि बराबर साढ़े एक ग्राम सोडियम मोलिब्डेट मिलाउ आ ओहिमे छओ से आठ घंटा तक बिया के भिजाउ। तकर बाद दू घंटा तक छाहरि में सुखाउ। सुखलाक बाद राइजोबियम नामक जैविक मल एक केजी बिया बराबर पाँच ग्राम मिला कऽ बियाक उपचार करू। खेत से झारपात फेकनाइ लाभदायक होइत यऽ किएकि मसूर दालि बाइल के आवश्यक ठंडा पोषक तत्व आ सूरजक प्रकाश के लेल झारपात प्रतिस्पर्धा करैत यऽ। रोपलाक बीस से पच्चीस दिन में पहिल बेर आ चालीस से पैंतालीस दिन में दोसर बेर झारपात हाथ से उखाड़ऽ पड़ैत यऽ। खेत में झारपात जन्मै से पहिने आ जन्मै के बाद दुनू समय में झारनाशक विषादी प्रयोग कऽ सकैत छी। कोन झारनाशक विषादी प्रयोग करब से सलाह लेबऽ लेल बिया विक्रेता आकि एग्रोवेट सबसँ पूछताछ करू। कोसा, खेनाइ आ लाही जकाँ कीड़ा फटेंगरा नियंत्रण करऽ कीटनाशक विषादी आवश्यक भऽ सकैत यऽ। कीड़ा फटेंगरा नियंत्रण करऽ कोन विषादी प्रभावकारी होइत यऽ से बिया विक्रेता आकि एग्रोवेट सबसँ सिफारिश कऽ सकैत अछि। मसूर दालि में लागऽ वाला डडुआ आ आर्द्रता दू मुख्य रोग यऽ। ई रोग सब सेहो कवकनाशक विषादी प्रयोग कऽ के व्यवस्थापन करऽ सकैत छी। मसूर दालि लागल खेत में लागऽ वाला रोग कीड़ा सब व्यवस्थापन करऽ उपयुक्त विषादी कोन होयत से निर्धारण करऽ अहाँके क्षेत्रक एग्रोवेट्स आकि कंपनी सब मुख्य स्रोत यऽ। मसूर दालि के ई अभ्यास सब प्रयोग कऽ के अहाँ अपन उपज में चालीस प्रतिशत तक बढ़ाबऽ सकैत छी जे मुनाफा सेहो बढ़ाबैत यऽ।